नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका। हम बात कर रहे थे कक्षा छः से लगा करके कक्षा बारह के अंतर्गत जो राजस्थान सामान्य ज्ञान और हमारा राजस्थान पुस्तक आती है, जो राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित है, राजस्थान जीके से संबंधित है। इन पुस्तकों के माध्यम से आगामी जो भी प्रतियोगी परीक्षाएँ हैं उनमें आपको हंड्रेड प्रतिशत प्रश्न देखने को मिलते हैं, क्योंकि जो आरबीएसई और एनसीईआरटी की जो प्रमाणिक पुस्तकें हैं वो यही पुस्तकें हैं। तो आप निश्चिंत रहिए, ये अगर सीरीज़ आप सोल्व करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप मान के चलिए कि आपको एक भी प्रश्न कहीं और बाहर से देखने को नहीं मिलेगा। मैंने बहुत ही तरीके से आपको पढ़ाने का प्रयास किया है। मैंने कक्षा जो भी कक्षा है उसको कक्षा के प्रत्येक पुस्तक को अध्याय वाइज मैंने आपको बांटा है। भाग जो थे भाग से फिर अध्याय वाइज, और अध्याय वाइज से पर्टिकुलर जो अध्याय है वो ही उठाया और उस अध्याय से कितने प्रश्न बने हैं और कितने महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं और कितने आगामी परीक्षाओं में आने की संभावनाएँ हैं, उस तरीके से मैंने आपको सोल्व कराने की कोशिश करी है। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं। हम बात कर रहे थे कक्षा सात का अध्याय आता है चौबीसवां, जिसका नाम था हमारे गौरव। ठीक है, राजस्थान और भारत से संबंधित जो भी हमारे गौरव हैं उनके बारे में बात कर रहे थे। तो इसी अध्याय के अंतर्गत हम बात कर रहे थे, जिसमें हमने बीस प्रश्न जो हैं वो सोल्व किए थे। बीस प्रश्न से हमको सोल्व करना रह गया था। तो चलिए आज इस सेशन में इन प्रश्नों को सोल्व करके अपन देख लेते हैं। चलिए बीसवां महत्वपूर्ण प्रश्न आता है, महर्षि पाराशर का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो पुष्कर जो अजमेर में स्थित है वहाँ पर महर्षि पाराशर का जो जन्म है वो यहीं पर होता है। फिर प्रश्न आता है, कृषि शास्त्र का प्रवर्तक किसे कहा जाता है? तो महर्षि जो पाराशर थे वो कृषि शास्त्र जो है उसके प्रवर्तक थे। ठीक है, पाराशर, महर्षि पाराशर जो हैं वो कृषि शास्त्र के प्रवर्तक थे। फिर प्रश्न आता है कि महाराणा प्रताप का दरबारी कवि कौन था? तो चक्रपाणि मिश्र जो हैं वो महाराणा प्रताप के दरबारी कवि हुआ करते थे। चक्रपाणि मिश्र की रचनाएं कौन सी है? तो वे चक्रपाणि जो हैं उनकी रचनाएं हो जाएगी विश्ववल्लभ, मुहूर्तमाला, व्यवहारादर्शन और राज्याभिषेक पद्धति। ये जो है वो चक्रपाणि मिश्र की रचनाएं हैं। जो भी राज्याभिषेक हुआ करते थे वो इन्हीं की पद्धति जो उन्होंने बनाई थी, जिसका नाम रखा था राज्याभिषेक पद्धति, उसी के आधार पर राज्याभिषेक में क्या-क्या होना चाहिए, किस तरीके से होगा, वो तरीका इन्होंने इस पद्धति के माध्यम से बताया है। फिर प्रश्न आता है कि चक्रपाणि मिश्र किससे प्रभावित हुए थे? तो वो थे वराह मिहिर से। वराह मिहिर से काफ़ी प्रभाव पड़ा था चक्रपाणि जी मिश्र के जीवन को, तो यहीं से इनका जो सक्सेस और सफलता का रहा है वह वराह मिहिर। चक्रपाणि मिश्र ने भूमिगत जल बताने वाले किस ज्ञान का उल्लेख अपनी रचनाओं में किया है? तो वो था हरवा। ठीक है, अपने भी जो पानी बताते हैं जब ट्यूबवेल लगाई जाती है तो हरवे को बुलाया जाता है, तो वही हरवा जो शब्द है वो यहीं से आया है। तो चक्रपाणि मिश्र ने भूमिगत जल बताने वाले किस ज्ञान का उल्लेख अपनी रचनाओं में किया है? तो वह है हरवा। ठीक है, हरवा जो बहुत नॉर्मल शब्द है हरवा, ये वहीं से आया हुआ शब्द है चक्रपाणि मिश्र की पद्धति से। फिर प्रश्न आता है कि विभिन्न संकेतों के आधार पर भूमिगत पानी की उपस्थिति व गहराई बताने का ज्ञान क्या कहलाता है? तो उसे भी हरवे के नाम से ही जाना जाता है, हरवा। ठीक है, पद्धति है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पद्धति है जिसका आज भी वर्तमान में भी यूज़ किया जा रहा है। चक्रपाणि मिश्र के पिताजी का क्या नाम था? तो उनके पिताजी जो थे उनका नाम था उग्र मिश्र।
चक्रपाणि मिश्र के जो पिताजी हैं उनका नाम था उग्र मिश्र। फिर प्रश्न आता है अट्ठाईसवां महत्वपूर्ण कि जलाशय व जल स्रोतों के विशिष्ट ज्ञान का ज्ञाता किसे माना जाता है? तो चक्रपाणि मिश्र को ही माना जाता है। फिर प्रश्न आता है उनतीसवां कि शारंगधर किसके दरबार में था? तो हमीर जो रणथंभौर के थे, हमीर, उन हमीर चौहान, उनके दरबार में कवि थे जिनका नाम था शारंगधर। शारंगधर किस क्षेत्र से उल्लेखनीय कार्य किया करते थे? तो वो था संगीत क्षेत्र से, ठीक है। कविता भी और संगीत का जो ज्ञान था वो शारंगधर को काफ़ी अच्छा था। शारंगधर की रचना कौन सी है? तो इसका नाम आ गया है सारंगधर पद्धति। इनकी रचना है सारंगधर पद्धति। देखिए अधिकतर जो कवि है उनकी रचनाओं का नाम भी उन्हीं के आधार पर रखा जाता है, उनसे ही रिलेटेड होता है, थोड़ा कुछ संबंध रखता ही रखता है। तो जिस तरीके से सारंग शारंगधर की रचनाएं हैं वो है सारंग पद्धति, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इकतीस महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात की है। फिर हम बात करेंगे कक्षा सात का जो भी टॉपिक है वो कंप्लीट हो चुका है, पूरी कक्षा सात हमने पूरी पूरी जो है वो तरीके से हमने पढ़ ली है। अब हम आने वाले हैं कक्षा आठ की क्लास में। इस क्लास से जो भी प्रश्न आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के बनेंगे वो यहीं से बनेंगे। तो हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।